तो दोस्तों, हम लोग एक नया वीडियो आज शुरू करने जा रहे हैं और स्वागत है आप लोग का Preplearn एडू सेंटर पर। दोस्तों, अगर आप किसी भी competitive exams के लिए जाते हैं तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि आज की डेट में current affairs एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर हो चुका है और विदाउट current affairs अगर आप सोचें कि आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा तो बहुत ही मुश्किल हो चुका है। हमारा ये current affairs का जो सीरीज़ है ये एक स्पेसिफिक सीरीज़ है जो कि यूपी स्पेसिफिक एग्जाम्स के लिए है, चाहे आपके लेखपाल के एग्ज़ाम हो, चाहे UPPCS के एग्ज़ाम हो, चाहे आर ओ आर ओ के एग्ज़ाम हो, चाहे पीईटी के एग्ज़ाम हो, सभी एग्ज़ाम्स में ये आपको वीडियो यूज़ करेगा। देखिए, current affairs के कई सारे वीडियोस अक्सर आप देखते रहते होंगे और बहुत सारे यूट्यूब चैनल भी हैं और जहां पर आपको देखने को मिलता है, जहां पर डेली current affairs होते हैं। लेकिन शायद वो सभी के सभी न्यूज़ अगर आप देखेंगे तो उसमें से अगर आप कहें कि हर एक न्यूज़ एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है तो वो ज़रूरी नहीं होता है। इसीलिए हम यहाँ पर एक कंपाइलेशन ऑफ इवेंट्स ले आ रहे हैं जहाँ पर दो टाइप के वीडियोस होंगे। एक होगा हमारा वन लाइनर्स टाइप में जिसमें सीधे क्वेश्चन और आंसर रहेंगे, और दूसरा थोड़ा सा हमारा डिटेल रहेगा जैसे में कि आप मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चंस अगर जैसे UPPCS वगैरह पीसी और UPSC में बना दिए जाते हैं तो उसमें से सिलेक्ट कर सकें। जो हमारा वन लाइनर रहेगा वो थोड़ा सा फोकस्ड ज़्यादा रहेगा किस पे, यूपी के इवेंट्स पर, क्योंकि हमारे जो यूपी स्पेसिफिक जो भी एग्जाम्स हैं उसमें आजकल uttar pradesh से रिलेटेड क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं। और जो हमारा थोड़ा सा डिटेल वाला वीडियो रहेगा उसमें हम सभी नेशनल इंटरनेशनल इवेंट्स को भी कंसीडर करते हुए चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और हम लोग uttar pradesh की कुछ फटाफट न्यूज़ को देखते हैं और इसको हम एक तरीके से कहें वन लाइनर्स आप कहना चाहें, क्वेश्चन आंसर टाइप में कहना चाहें, जो आपकी इच्छा हो आप कह सकते हैं, लेकिन ये आप मान के चलिएगा कि ये आपके लिए यूजफुल बहुत रहेंगे। और हमारी इस सीरीज में हम दिसंबर 2021 से स्टार्ट करेंगे और जब तक चलता रहेगा सीरीज तब तक हमारी न्यूज़ हर वीक, हर वीक हमारी अपडेट होती रहेगी। और लेकिन इसमें ऐसा हम नहीं रखेंगे कि दिसंबर की न्यूज़ लें फिर जनवरी की न्यूज़ लें, ऐसा नहीं रहेगा। ये न्यूज़ किसी भी सीरीज़ में हो सकती है। हो सकता है अगर कुछ दिसंबर की न्यूज़ है तो कुछ हो सकता है अप्रैल की न्यूज़ हो, तो कुछ हो सकता है मार्च की न्यूज़ हो, इस तरीके से मिक्स्ड वे में रहेगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं और देखते हैं कि कुछ महत्वपूर्ण इवेंट जो आजकल फिलहाल हमारे चर्चा में बने रहे हैं वो कौन-कौन से रहे हैं। देखिए, uttar pradesh के वो कौन से जिले हैं जहां हाल ही में राज्य सरकार ने पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से हेलीकॉप्टर सेवा को शुरू करने का निर्णय लिया है? तो इसके वो चार डिस्ट्रिक्ट कौन-कौन से हैं?
लखनऊ राजधानी का क्षेत्र, आगरा, मथुरा और प्रयागराज। प्रयागराज आप जानते हैं कुंभ, मथुरा वृंदावन आप जानते हैं श्री कृष्ण की नगरी, और आगरा ताजमहल के लिए एक पर्यटन का एक अच्छा केंद्र रहता ही है। तो लखनऊ, आगरा, मथुरा और प्रयागराज, ये चार ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर राज्य सरकार पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए हेलीकॉप्टर सेवा को शुरू करने का निर्णय ले रही है या निर्णय ले चुकी है। वह कौन सा देश है जहां के प्रधानमंत्री ने हाल ही में तीन दिवसीय यात्रा 20 अप्रैल 2022 को वाराणसी पहुंचे? तीन दिवसीय यात्रा उन्होंने भारत की और 20 अप्रैल 2022 को वो वाराणसी में आए थे। तो मॉरिशस, मॉरिशस के प्रधानमंत्री ने वाराणसी की यात्रा की थी। हाल ही में उत्तर प्रदेश से संबंधित किस व्यक्ति को भारतीय सेना के सैन्य अभियान का महानिदेशक नियुक्त किया गया? क्या नियुक्त किया गया? महानिदेशक। तो इसका जवाब होगा मनोज कुमार कटियार। हमारे यहाँ भी एआईटीएस के भी चीफ बनाए गए हैं, तो उससे कंफ्यूज मत होइएगा। ये भारतीय सेना के सैन्य अभियान के महानिदेशक हैं मनोज कुमार कटियार। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरी न्यूज को देखते हैं हम लोग। अब हाल ही में सरकार ने राज्य के कितने जिलों में अमृत सरोवर योजना को शुरू करने का निर्णय लिया है? तो इसका सही जवाब होगा 75 डिस्ट्रिक्ट्स में। या फिर ये भी कह सकते हैं कि ये क्वेश्चन क्या पूछ ले कि कौन सी योजना को शुरू किया गया है, तो योजना कौन सी है? अमृत सरोवर योजना। हाल ही में नोएडा प्राधिकरण द्वारा शहर में पार्किंग की समस्या, गाड़ियों की संख्या बढ़ने के बाद पार्किंग की समस्या तो हो ही गई है, आप कहीं भी चले जाइए पूरी रोड पे गाड़ी खड़ी करनी पड़ जाती है, निपटने हेतु लॉन्च किए गए ऐप का क्या नाम है? National authority park smart, Noida authority park smart. ठीक है, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी तथा साहित्यकार राहुल सांकृत्यायन, जिनकी हाल ही में जयंती मनाई गई, का जन्म स्थान कहाँ है? तो जन्म स्थान इनका कहाँ है? आजमगढ़ में। और आजमगढ़ से ही अभी फिलहाल कौन जीते हैं आपको पता ही है, थोड़ा सा कमेंट वगैरह में करके बताइएगा आंसर अगर आप दे सकते हैं इसका। हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि वापस करने की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का अग्रणी जिला कौन सा है? कुंभ नगरी प्रयागराज। आंसर क्या होगा? प्रयागराज। हाल ही में एक जिला एक खेल योजना शुरू करने वाला कौन सा राज्य है? इतना तो आप समझ ही गए होंगे कि राज्य वही होगा जो बीजेपी शासित होगा, क्योंकि एक जिला एक वन वन जहां पे आ गया, वन नेशन वन राशन वगैरह, वो सब बीजेपी ही शुरू कर रही है। तो आपका आंसर क्या है? उत्तर प्रदेश, यूपी। हाल ही में उत्तर प्रदेश में राज्यव्यापी अग्नि सुरक्षा सप्ताह मनाया गया, ये कब से कब तक आयोजित किया गया था? तो सही जवाब है 14 अप्रैल 2022 से लेकर 20 अप्रैल 2022 तक।
ठीक है, फोर्टीन्थ अप्रैल को किसका बर्थडे होता है, थोड़ा सा आप याद रखिएगा, ठीक है, और कमेंट में भी बता दीजिएगा अगर आपको उत्तर पता है इसका। तो बहुत ही एक महान हस्ती हैं हमारे देश की और हमारे संविधान निर्माण में भी बहुत बड़ा योगदान रहा है। हाल ही में खड़ी बोली को के प्रसिद्ध साहित्यकार कौन? अयोध्या सिंह उपाध्याय जी हरिऔध की जयंती आयोजित की गई। उनका जन्म स्थान कहाँ है? तो इनका जन्म स्थान भी कहाँ है? आजमगढ़ में ही है। ठीक है, 15 अप्रैल 2022 को उत्तर प्रदेश सरकार ने जल एवं वेक्टर जनित बीमारियों की रोकथाम के लिए एक अभियान शुरू किया है। उस अभियान का क्या नाम है? तो उस अभियान का नाम है दस्तक अभियान। क्वेश्चन दूसरे तरह से भी हो सकता है कि दस्तक अभियान को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू किया। दस्तक अभियान किससे जुड़ा हुआ है? तो जल एवं वेक्टर जनित बीमारियों की रोकथाम से जुड़ा हुआ है। उत्तर प्रदेश का वह स्थान जहां हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों पर तीन दिवसीय सम्मेलन आयोजित किया गया, तो इसका सही जवाब होगा चित्रकूट। चित्रकूट में यह सम्मेलन आयोजित किया गया। हाल ही में नेपाल सरकार ने, कहां की सरकार ने? नेपाल की, अंतर्राष्ट्रीय हिंदी गौरव सम्मान से किसे सम्मानित किया? तो जवाब होगा डॉक्टर गंगेश दीक्षित को। किसको? डॉक्टर गंगेश दीक्षित को। ठीक है, उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जहां हाल ही में राज्य सरकार ने नए हाथी रिजर्व की स्थापना, एलिफेंट रिजर्व की स्थापना का प्रस्ताव रखा है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट में, लखीमपुर खीरी डिस्ट्रिक्ट में यह प्रस्ताव लाया गया है। वह जिला हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रत्येक तीर्थ स्थल पर पर्यटन सुविधा केंद्र बनाने का निर्णय लिया है, तो इसका सही जवाब क्या है? मथुरा, जहां पर हेलीकॉप्टर सेवा भी शुरू की जा रही है। ठीक है, तो मथुरा इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले कुछ क्वेश्चंस। हाल ही में उत्तर प्रदेश की कितनी जातियों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिलाने के लिए विधेयक लोकसभा में पेश किया गया? तो सही जवाब है छह। गोंड, दुनिया, नायक, ओझा, पठारी, राजगोंड। ठीक है, छह ऐसी जातियां हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने लोक निर्मला सम्मान से सम्मानित किया किसे? शारदा सिन्हा को। आप बताइएगा कि आनंदीबेन पटेल इससे पहले किस राज्य की गवर्नर रही हैं और उससे पहले किस स्टेट की सीएम रही हैं, इसका आंसर भी दीजिएगा। तो शारदा सिन्हा को से सम्मानित किया गया, आनंदीबेन पटेल ने निर्मला सम्मान से सम्मानित किया। हाल ही में उत्तर प्रदेश सीनियर महिला क्रिकेट टीम का कोच किसे नियुक्त किया गया? तो स्वाति सिंह को नियुक्त किया गया।
हाल ही में एशियाड के लिए चयनित उत्तर प्रदेश के तीरंदाज कौन हैं? तो नीरज चौहान जी हैं, नीरज चौहान हैं। उत्तर प्रदेश के वे कौन से जिले हैं जिनकी तहसीलों को मिलाकर हाल ही में एक नया जिला आंवला बनाने की घोषणा की गई है? तो बरेलू, बरेली, बदायूं और रामपुर। बरेली, बदायूं और रामपुर के तहसीलों को मिलाकर नया जिला आंवला बनाया जा रहा है। हाल ही में कुल कितने करोड़ रुपए की लागत से उत्तर प्रदेश सरकार ने पिंक टॉयलेट बनाने की घोषणा की? तो इसका सही जवाब क्या है? एक हजार करोड़ रुपए से पिंक टॉयलेट बनाया जा रहा है। या फिर पिंक टॉयलेट का ही नाम पूछ लीजिए तो वो भी, इसके लिए भी आप तैयार रहिएगा। उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जहां हाल ही में मुख्यमंत्री ने स्कूल चलो अभियान की शुरुआत की है? तो इसका सही जवाब होगा श्रावस्ती। क्या सही जवाब है? श्रावस्ती में शुरू किया गया। उत्तर प्रदेश का वह कौन सा शहर है जहां हाल ही में प्रधानमंत्री मित्र योजना के तहत राज्य का पहला मेगा टेक्सटाइल पार्क बनाने की घोषणा की गई? पहला मेगा टेक्सटाइल पार्क। तो क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि राज्य का पहला मेगा टेक्सटाइल पार्क जो बनाया जा रहा है किस योजना के तहत बनाया जा रहा है? तो आंसर क्या होगा? पीएम मित्र योजना। और कहां पर बनाया जा रहा है? तो इसका जवाब सीधा सा है, राजधानी लखनऊ में। ठीक है। उत्तर प्रदेश का वह स्थान जहां हाल ही में राज्य सरकार ने उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल की छठी बटालियन स्थापित करने का निर्णय लिया है, तो इसका सही जवाब होगा अयोध्या। अयोध्या में जहां पर 2024 तक उम्मीद है मंदिर निर्माण कार्य भी पूरा हो जाएगा चुनावों से पहले ही। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश के नए एसटीएफ चीफ, एटीएस चीफ कौन नियुक्त किए गए? श्री नवीन अरोड़ा जी नियुक्त किए गए हैं। ठीक है, नवीन अरोड़ा। और इससे पहले कहाँ के महानिदेशक, सैन्य महानिदेशक आपने देखा था पहले वाले पेज में। ठीक है, उत्तर प्रदेश से गुजरने वाली वह कौन सी नदी है जिस पर हाल ही में पुनीत सागर अभियान की शुरुआत एनसीसी द्वारा की गई? तो जवाब है यमुना नदी। या ये भी पूछा जा सकता है यमुना नदी पर कौन सा अभियान शुरू किया गया? तो पुनीत सागर अभियान शुरू किया गया है। उत्तर प्रदेश के वे कौन से जिले हैं जिन्हें हाल ही में राज्य सरकार द्वारा सर्वप्रथम ट्रिपल पी मोड पर मेडिकल कॉलेज खोलने की घोषणा की गई है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा संभल और महाराजगंज में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप आधार पर नए मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे, संभल में और महाराजगंज में। ठीक है, वह जिला जहां 20 से 30 अप्रैल तक चलने वाली उत्तर प्रदेश संचारी रोग नियंत्रण अभियान की शुरुआत की गई, तो इसका जवाब है सिद्धार्थनगर। सिद्धार्थनगर से उत्तर प्रदेश संचारी रोग नियंत्रण अभियान की शुरुआत की गई है। उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जहां हाल ही में आजादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत वाजिद अली शाह अवध महोत्सव आयोजित किया गया? तो इसका सही जवाब है लखनऊ। लखनऊ में यह सम्मेलन आयोजित किया गया आजादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत।
Uttar Pradesh में हाल ही में संपन्न विधान परिषद चुनावों में सर्वाधिक सीटें किसने जीती हैं? तो आपको पता ही लोकसभा के बाद में 36 सीटों के लिए राज्य विधान परिषद सीटों के लिए भी चुनाव हुए थे, जिसमें से भारतीय जनता पार्टी ने सर्वाधिक 33 सीट्स जीती थी। हालांकि इस क्वेश्चन का मुझे नहीं लगता कोई आना जाना होगा, फिर भी क्या पता किसी क्वेश्चन में रख दिया जाए, तो आप जानते रहिए। हाल ही में जारी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 में शामिल Uttar Pradesh का वह कौन सा जिला है? तो सही जवाब है मुरादाबाद। रिपोर्ट कौन सी है? फ्रंटियर रिपोर्ट। किसने जारी की है? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने। ठीक है। हाल ही में Uttar Pradesh सरकार ने राज्य में श्रमिकों की बेटियों की शादी के समय दी जाने वाली शगुन राशि को कितनी राशि तय की है? तारीख नहीं होगा, राशि तय की है। ठीक है, तो सही जवाब होगा एक लाख रुपए की राशि तय की गई है। 18 अप्रैल 2022 को इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड में वाराणसी को कितने वर्गों में पुरस्कार दिया गया? तो सही जवाब है चार श्रेणियों में ये पुरस्कार दिए गए हैं। वाराणसी को चार श्रेणियों में अवार्ड मिला है। हाल ही में Uttar Pradesh के किस शहर को बेहतर कोविड प्रबंधन के लिए कोविड इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो सही जवाब है वाराणसी। सही जवाब क्या है? वाराणसी। वही जो चार श्रेणियां थी उसमें से एक ये श्रेणी थी। 24 अप्रैल 2022 को पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे दिया गया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया। 11 अप्रैल 2022 को भारत अमेरिका के मध्य टू प्लस टू सुरक्षा और विदेश मंत्रालय स्तरीय वार्ता का आयोजन कहाँ हुआ? तो इसका सही जवाब होगा इसका आयोजन वाशिंगटन डीसी में किया गया, अमेरिका में। ठीक है। 22 अप्रैल को नीति आयोग का नया अध्यक्ष किसको बनाया गया? तो डॉक्टर सुमन के बेरी को बनाया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। भारत द्वारा हाल ही में हेलिना गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ किया गया? तो इसका जवाब भी राजस्थान में पोखरण रेंज से किया गया। वह राज्य जिसकी कांगड़ा चाय को हाल ही में यूरोपीय आयोग द्वारा जीआई टैग दिया गया, तो इसका सही जवाब है हिमाचल प्रदेश। याद रखिएगा, यूपी इसका जवाब नहीं है, हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय है। वह देश जिसे हाल ही में 2026 के राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी दी गई है, तो वो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। वर्तमान में कहाँ चल रहा है, 2022 में कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ हो रहे हैं, उसका जवाब आप कमेंट में दीजिए। एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में विकास परियोजनाओं का समर्थन करने हेतु भारत के साथ 2 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो सही जवाब होगा नागालैंड। ठीक है। हाल ही में भारत में 2023 में प्रस्तावित जी ट्वेंटी सम्मेलन का समन्वयक कोऑर्डिनेटर किसे नियुक्त किया गया? तो सही जवाब होगा इसका हर्षवर्धन श्रृंगला को नियुक्त किया गया। किसको नियुक्त किया गया है? हर्षवर्धन श्रृंगला को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Important question, doctor Manoj Soni को नियुक्त किया गया। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अटल इनोवेशन मिशन की निरंतरता को कब तक के लिए बढ़ाने की मंजूरी दे दी है? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसे मार्च 2023 तक में बढ़ा दिया गया था। अटल इनोवेशन मिशन कब शुरू किया गया था इसका भी जवाब आप दीजिएगा, ठीक है। हालांकि सब डिटेल वाले पोर्शन में हम कवर करेंगे, लेकिन फिर भी आप अपनी तरफ से कुछ आंसर देते रहेंगे तो एक इंटरेक्शन रहेगा। वह देश जहां आर्थिक संकट के बीच कैबिनेट के सभी 26 मंत्रियों ने एक साथ सामूहिक रूप से इस्तीफा दिया, तो इसका आंसर तो आप सबको अब तक पता होगा कि श्रीलंका में ही ऐसी तबाही मची हुई थी आर्थिक रूप से, ठीक है। हाल ही में केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा मंदिरों के अनुष्ठान को लाइव देखने के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया गया? तो सही जवाब है टेम्पल 360 को लॉन्च किया गया। किस पोर्टल को? टेम्पल 360। ये भी पूछा जा सकता है कि टेम्पल 360 क्या है, ठीक है। तो मंदिरों के अनुष्ठानों को लाइव देखने के लिए किसने जारी किया है? केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने। केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय है, याद रखिएगा। हाल ही में वह राज्य सरकार जहां स्कूलों में 9 से 12वीं की हिंदी एवं संस्कृत पुस्तक में गीता सार, भगवत गीता के सार को शामिल करने का घोषणा की गई है पाठ्यक्रम में, तो सही जवाब इसका भी क्या होगा? हिमाचल प्रदेश। 7 अप्रैल 2022 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने विश्व में शीर्ष मानवाधिकार संस्था से किस देश को निलंबित कर दिया? तो ये तो बहुत सिंपल सा आंसर है, रशिया को निलंबित किया गया यूक्रेन वॉर के बाद में। हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल ने किस अभियान के तहत गठित कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ एक अखिल भारतीय अभियान चलाया है? तो ऑपरेशन उपलब्ध, ठीक है। आंध्र प्रदेश ने हाल ही में कितने नए जिलों के गठन की घोषणा की गई? 13 नए डिस्ट्रिक्ट वहां पर बनाए गए हैं। आंध्र प्रदेश से तेलंगाना के अलग होने के बाद वहां जिलों की संख्या घट गई थी। 4 अप्रैल 2022 को केंद्र सरकार ने भारत का अगला विदेश सचिव किसे नियुक्त किया? तो विनय मोहन क्वात्रा को। विनय मोहन क्वात्रा भारत के अगले विदेश सचिव हैं, ठीक है। वह शहर जहां हाल ही में संस्कृत, संस्कृत नहीं होगा, ये स्क्रैप जो स्टील, स्टील निकलता है वहां से रोड्स का निर्माण किया गया, तो वो सूरत में बनाया गया है। किस देश की पहला, पहली विदेश, महिला विदेश मंत्री मेडेलिन अल्ब्राइट का 84 वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो अमेरिका की पहली विदेश मंत्री, महिला विदेश मंत्री मेडेलिन अल्ब्राइट का निधन हुआ है। भारत के वे अभिनेता जिन्हें हाल ही में अबू धाबी के आइलैंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, तो वो रणवीर सिंह है। ब्रांड मिस्टर नहीं, ब्रांड एम्बेसडर होगा रणवीर सिंह, जो हाल ही में न्यूड फोटो वोटो भी देने लगे हैं। 28 मार्च 2022 को लगातार दूसरी बार गोवा के मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली? तो प्रमोद सावंत ने ली। प्रमोद सावंत ने गोवा के मुख्यमंत्री के रूप में दूसरी बार शपथ ली।
मार्च 2022 में जारी नीति आयोग के निर्यात तत्परता सूचकांक 2021 में किसके द्वारा जारी किया जाता है निर्यात तत्परता सूचकांक? तो नीति आयोग के द्वारा। इसमें पहले स्थान पर कौन रहा? गुजरात रहा है। कौन रहा है? गुजरात रहा है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत के विकास दर के कितने प्रतिशत रहने का अनुमान रखा? तो 4.6। हालांकि ये सब चीजें बदलती रहती हैं, इस तरह के क्वेश्चन तो आने की संभावना नहीं रहती है। बिम्स्टेक जो एक ऑर्गेनाइजेशन है बंगा, बंगाल की खाड़ी में, बे ऑफ बंगाल के देशों के, तो उनका पांचवां समिट हुआ है। ये समिट कहाँ पर हुआ है? तो श्रीलंका में आयोजित किया गया था। हाल ही में केंद्र सरकार ने अरुणाचल प्रदेश में एफ एस पी ए आसपा को कितने महीने के लिए बढ़ा दिया? तो छह महीने के लिए बढ़ाया। हाल ही में इसके ऊपर काफी डिबेट भी हुआ था, वहां पर कुछ आ, समस्याएं भी आई थी उसकी, जिसके बाद में छह महीने के लिए इसको बढ़ा दिया गया। गिलबर्ट एफ होगाम्बो को हाल ही में किस संगठन के ग्यारहवें महानिदेशक के रूप में चुना गया? तो इसका सही जवाब होगा अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन। इन क्वेश्चन को दूसरे तरीके से पूछा जा सकता है कि अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो गिलबर्ट एफ होगाम्बो को नियुक्त किया गया है। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने हाल ही में रिजर्व बैंक के इनोवेशन हब का उद्घाटन किस शहर में किया? तो सही जवाब होगा बेंगलुरु में। भारत की किस महिला अर्थशास्त्री को यूएन उच्च स्तरीय बोर्ड में शामिल किया गया है? तो सही जवाब है जयंती घोष को। हाल ही में भारत में नेपाल के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? शंकर दयाल, शंकर प्रसाद शर्मा। शंकर दयाल जी तो हमारे राष्ट्रपति रहे थे, शंकर प्रसाद शर्मा जी। ठीक है, तो ये हमारे कुछ पार्ट वन था हमारा। इस तरीके से हमारा वीकली ये चलता रहेगा, संडे या मंडे को अपडेट होता रहेगा। और ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो आपके किसी न किसी एग्जाम में, जरूरी नहीं कि यूपी में ही हो सकता है, कहीं और भी पूछा, क्योंकि जैसा आपने देखा कि अलग अलग स्टेट से भी कुछ क्वेश्चंस लिए गए हैं, तो इसको आप देखिएगा। और साथ ही हमारे ऐप Preplearn एडू सेंटर को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करिएगा, जहां पर आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, बहुत सारे क्लासेस मिलेंगी, live classes, recorded classes, PDF वगैरह सब पूरे सब कुछ आपको मिलेगा, और जिससे आप किसी भी Competitive exam को क्लियर कर सकते हैं, चाहे UPSC हो, चाहे स्टेट पीसीएस हो, चाहे एसएससी हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो, आप उसको क्लियर कर सकते हैं। एकदम टू दी पॉइंट आप क्लासेस रहेंगी, बिल्कुल लाइव रिकॉर्डेड सब कुछ रहेगा, जितना चाहें आप उतना देख सकते हैं। ठीक है, फीस की कोई टेंशन नहीं है, आपको आराम से बस केवल देखना ही देखना है। और दूसरी चीज़ आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको the Hindu, the Indian Express newspaper भी मिलेगा, योजना और कुरुक्षेत्र जैसी मैगजीन भी आपको यहीं पर अवेलेबल मिल जाएंगी। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अवेलेबल मिलेंगी, जिस आपको करना सिर्फ इतना है, Preplearn एडू सेंटर को डाउनलोड करना है और कोर्स को एनरोल करके जो भी आप चाहें वहाँ से आप देख सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छे एनिमेटेड वीडियोस मिलेंगी, जिससे आप क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व के तक के बच्चों के लिए भी बहुत कुछ रहेगा, जिसमें आपको एनिमेटेड वीडियोस रहेंगे, जिसमें आप साइंस के कॉन्सेप्ट समझ सकते हैं, हिस्ट्री, सोशल साइंस, पॉलिटी, सब कुछ आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आज की क्लास को हम यहीं पर ओवर करते हैं।
और नेक्स्ट हम जो करेंगे तो कुछ और ऐसे ही फटाफट न्यूज़ को ले आएंगे और डिटेल न्यूज़ के लिए भी हमारा वीडियो जल्दी ही अपलोड अपलोड होना शुरू हो जाएगा, तो उसको भी आप देखिएगा, ठीक है। और इस चैनल को तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, नोटिफिकेशन भी ले लीजिएगा जिससे जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। और उसके आप बाद आप प्ले स्टोर में हमारे चैनल के ही अगर प्ले लिस्ट में जाएंगे तो बहुत सारी आपको एम सी क्यूज़ के भी वीडियोस मिलेंगी जहां पर UPSC के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आए हुए हैं, उसको भी जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक। तो चलिए अभी हम यहीं पे रोकते हैं। Thank you.